बिवानी में करोना महमारी के बीच राहत की खबर सामने आई है यहां नो दिन बाद 11 साल के बच्चे ने करोना को हरा कर घर वापसी की है साथ ही डोक्टरों ने भी बच्चे का होसला बढ़ाया है बच्चे को चोकलेट गेफ्ट गुल्दस्ता वह स्वास्थे के साथ बच्चे की खुशी वह डोक्टरों की पहल देखने लायक थी बतादे की दस मई को विद्या नगर में करोना के एक साथ तीन के सामने आने से करोना सुरक्षित भिवानी में आमजन के साथ स्वास्ते विभाग में हड़कम्प मच गया था 42 वर्षिय जेविटी अध्यापक उसकी 14 वर्षिय बेटी वह 11 वर्षिय बेटे को करोना पोजिटिव पाय जाने पर स्वास्ते विभाग की टीम ने तीनों को चोधरी बंसिला नागरिक अस्पताल में आइसोलेट किया अब 9 दिन बाद 11 वर्षिय बच्चे तरुन को रिपोर्ट नेगिटिव आने पर डिश्चार्ज किया गया है 11 वर्षिय तरुन करोना पर जीत हासिल करने पर उसके चहरे पर खुशी थी इसी खुशी को बनाए रखनी और उसका होसला बढ़ाने के लिए स्वास्ती विभा डिश्चार्ज किया गया करोना पर जीत के बाद किसी बच्चे को इस परकार हसी खुशी गिफ्ट के साथ डिश्चार्ज का देश में शायद यह हैं पहला मामला हुगा COVID-19 के जीला कॉडिनेटर डॉक्टर राजेश कुमार ने बताया कि तरुन को हमारी टीम घर तक छोड़ कर आएगी और उसे घर पर 14 दिन क्वारेंटाइन रखा जाएगा साथ उसके परिजनों से तरुन के स्वास्ते की रोज रिपॉर्ट ली जाएगी उन्होंने बताया कि तरुन छोटा बच्चा है उसका होस्पला बढाने के लिए उसे गिफ्ट चॉकलेट गुलदस्ता वो प्रशंसा पत्तर देकर उसके स्वास्ते वो भविश्य की टीम भी साथ में वेज़ी है कि सुनिश्चित करें वहां जाके सारी हिदायते देकर आएं और उनके घर तक शकुषल उनको पहुंचा के आएं कि ताउजी जहां पर घर पर हमें ने टेलीफॉन पर बात किये कि उनको सारी बते समझा कितने दिन के लिए गर पर रखा जाए स्क्रीनिंग करेंगी अगर कोई भी किसी परकार की कोई दुबारा दिक्कत होती है तो हमें उन्होंने आश्वेश्ट किया उनके ताउजने कि उत्रणत हमें टेलीफोनिकली सुचना देंगे और हम आगे उसी हिसाब से करवाई करेंगा होस्पिटल से घर बेचा किस परका देकर फूलो का घुलजट्ता देकर उसके उचल बहुशे की कामना और उर्तम क्वालेटी के स्वास्थे की कामना करते उनको शुब कामना देकर घर बेचा भीवाने की जनता से अम यही पिल करना चाहते हैं कि जो भी गवर्मेंट ओफ इंडिया की गाइडलाइन से उननी क चैनल को लाइख, शेर और सुब्सक्राइब करें। थैन्ने वादी।